नमस्कार, आप देख रहे हैं TEJAL MEDIA और मैं हूं प्रेमाराम भादु। लोकसभा चुनावों की तैयारियां चल रही है। भाजपा ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। BARMER के भी कैलाश चौधरी मैदान में आ गए हैं। ऐसे में BARMER जिले के लोगों की दृष्टि है हरीश चौधरी पर, जो कि कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता है। लोगों का मानना है कि कांग्रेस की टिकट का फैसला हरीश चौधरी की मर्जी से होगा। ऐसे में हेमाराम चौधरी मना कर चुके हैं। नए युवा चेहरा कई भी है प्रभा चौधरी, साथ ही पावड़ा परिवार के भाणेज लक्ष्मण सिंह गोदारा हमारे साथ है। लोगों ऐसा कयास लगा रहे हैं कि हरीश जी के खास माने जाने वाले लक्ष्मण सिंह गोदारा प्रत्याशी हो सकते हैं। ये ताजुब की बात नहीं होगी, क्योंकि यूथ कांग्रेस में लंबे समय से आप अध्यक्ष है, संघर्ष कर रहे हैं और BARMER में हर जगह हर संघर्ष में युवाओं की आवाज बने हैं लक्ष्मण सिंह गोदारा। आज उनसे चर्चा करते हैं। लक्ष्मण जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
लोकसभा की कैसी तैयारी चल रही है, पहला ही सवाल दर्शक जानना चाहते हैं।
कांग्रेस पूरी तरह से तैयार है और जो मोदी सरकार ने 10 साल में जो झूठे वादे किए थे, युवाओं को जो रोजगार को लेके वादे किए थे, 15 लाख आम जनता को देने के वादे किए थे, किसानों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है, युवाओं पर अत्याचार हो रहा है, वो सारे मुद्दे हैं। ये जो ग्राउंड पे है, लोगों ने मनसा बना दी इस बार के मोदी जी को भगाना है।
भाजपा ने अपना प्रत्याशी मैदान में उतार दिया, आपके कब तक प्रत्याशी और कौन हो सकता संभावित?
प्रत्याशी उतारना ये दिल्ली लेवल का मामला है। हम लोग कांग्रेस के कार्यकर्ता है, ग्राउंड पे घूम रहे हैं, कांग्रेस का प्रचार और प्रचार प्रसार कर रहे हैं।
पार्टी कितनी तैयार है कांग्रेस?
बिल्कुल तैयार है पूर्णतः। आपने देखा होगा पिछले चुनाव में भी विधानसभा कुछ मैनेजमेंट के कारण सरकार नहीं बन पाई, रिपीट नहीं हो पाई, वरना वोटरों ने तो वोट दिए थे अच्छे खासे और बीजेपी से ज्यादा वोट दिए थे।
पांच लाख छह हजार वोट लोकसभा क्षेत्र में कांग्रेस लाई थी और सबसे बड़ी उभरी, लेकिन कहीं ना कहीं कमी रह गई। आपका नाम चर्चाओं में चल रहा है, पर्दे के पीछे लोग मान रहे हैं कि हरीश जी के खास है, टिकट लक्ष्मण सिंह गोदारा को मिलेगा।
ये चर्चाएं हैं, कयास है, परंतु ऐसी कोई बात नहीं है। मैं कांग्रेस का छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, इतना मेरा कद भी नहीं है कि मैं लोकसभा चुनाव लड़ सकूं और मैं एक कार्यकर्ता के तौर पे काम करना चाहता हूं और कर भी रहा हूं।
जब हरीश जी को लोकसभा की टिकट मिली और हरीश जी को BARMER में लोग जानते थे, उससे तो ज्यादा आपको जानते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हरीश चौधरी हमारा आदरणीय है, हेमाराम चौधरी आदरणीय है, उनसे हम सीखे और सीख भी रहे, उनके गाइडेंस में काम करेंगे और आने वाले चुनाव में भी जो ये हमारे सीनियर लीडर मिलके जो तय करेंगे उसके साथ लग जाएंगे।
आपको टिकट पार्टी देती है तो आप तैयार हैं?
तैयार होना नहीं होना ये सब मैंने कहा सीनियर लीडर के ऊपर है और मैं अभी तक इसके मैं लग नहीं रहा मैं काबिल हूँ इसके लायक। मैं अभी कार्यकर्ता हूँ, कार्यकर्ता रहने दीजिए मुझे, तो उसमें ही मैं ठीक रहेगा।
कब मंथन होने वाला है इस सीट के लिए दिल्ली में?
अभी चल ही रहा है ये जो टिकट वितरण को लेके कमेटियां, स्क्रीनिंग कमेटी अभी तक सीईसी नहीं हुई है, वो भी हो जाएगी जल्दी। ये सारा दिल्ली लेवल का मैटर है तो चल रहा है और अपने अपने दावेदार भी लोग कर रहे हैं कई, तो वो ये तो जो प्रक्रिया है चुनाव की वो चलती रहेगी।
जो समीकरण है वो लग रहा है कि कांग्रेस के पक्ष में है। आपको उम्मीद है कि कांग्रेस वापसी करेगी?
बिल्कुल करेगी। समीकरण नहीं, आप ग्राउंड पे जाइए, लोगों को जो पिछले बातें की है बीजेपी ने, जो सुनाए हैं, वादे किए हैं, पूरे नहीं किए, लोग त्रस्त है। अब चाहे पेयजल को लेके हो, चाहे किसी भी तरह से लेके हो, आपने पिछले बार कांग्रेस सरकार देखी थी जो पाँच साल, चाहे आप चिकित्सा क्षेत्र में देख लो, चाहे बिजली के क्षेत्र में देख लो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में देख लो, कोई भी ऐसा काम हो, चाहे रोजगार के क्षेत्र में देख लो, सब जगह उन्होंने काम किया, परंतु जो सेंट्रल लेवल के काम थे वो ग्राउंड धरातल पर नहीं आए, सिर्फ बातें हुई। और ये सिर्फ एक मोदी जी का नाम लेके जीत रहे और कैंडिडेट खुद आप देख सकते हो क्या हो रहा है आज के समय में। जो कैंडिडेट डिक्लेयर करने के बाद क्या कंडीशन है बाढ़ में जैसलमेर के अंदर, आपने देखा होगा, नहीं देखा तो आप थोड़ा घूम के आइए, आपको पता चल जाएगा ग्राउंड के अंदर क्या चल रहा है।
भाजपा सरकार अस्तित्व में आई नहीं, आप बाजार के अंदर मसाल जुलूस निकाल रहे हैं, आ, सरकार को सीधा चेतावनी दे रहे हैं और हेमाराम चौधरी आपका नेतृत्व कर रहे हैं।
नहीं, आप, मैं आपको बताना चाहता हूँ, पाँच हजार जो युवा बेरोजगार हुए हैं, जिन युवाओं को रोजगार दिया कांग्रेस ने, भाजपा सरकार आते ही उनको उन्होंने बेरोजगार कर दिया, उनको निकाल दिया। इसी के संबंध में युवाओं ने जो मसाल रैली निकाली, और कोई कारण नहीं था। आपने देखा होगा वो अभी तक बैठे हैं बरसात के अंदर, आंधी के अंदर, तूफान के अंदर, सर्दी के अंदर, वही अपने किसानों के बेटे हैं, आपके और हमारे भाई बहन हैं। उन लोगों को गलती क्या थी? अब उन्होंने ठप्पा लगाया कांग्रेस बीजेपी का। अब एक बेरोजगार, एक युवा, ये कैसे तय कर सकते हैं कांग्रेस का है बीजेपी का है? इस तरह से उन्होंने आते ही ऐसा निर्णय लिया तो हम क्या, हर आदमी आज विरोध कर रहा है, आज आम आदमी विरोध कर रहा है बीजेपी का, जिस तरह से उन्होंने जो आते निर्णय लिए ना उनके ऊपर।
एक सवाल, क्या आरएलपी से गठबंधन की बातें चल रही पर्दे के पीछे?
ये सारी जो आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, मेरे लेवल की बातें नहीं है। मैं छोटा सा कार्यकर्ता हूँ और प्रदेश में सचिव हूँ, जो मुझे जिम्मेदारी दी उसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए ग्राउंड पर दौड़ रहा हूँ।
हेमाराम जी या हरीश चौधरी चुनाव नहीं लड़ते, ऐसे में प्रभा चौधरी का नाम चल रहा है और आप तो पारिवारिक है, बानेज है उस परिवार के, आपको किसी को टिकट मिले कोई आपत्ति नहीं है?
कोई आपत्ति नहीं है। प्रभा भी अगर डिमांड मांग रही है तो अच्छी बात है, युवा है और महिला है, ऐसी कैंडिडेट आने भी चाहिए कांग्रेस के अंदर। और बाकी भी जो मांग रहे, डिमांड कर रहे हैं, ये सब निर्णय करना मैंने कहा शीर्ष नेतृत्व का काम है। और डिमांड करना, अपनी मांग रखना, अपनी मांग के लिए ऊपर बात करना, उसके लिए कोई कांग्रेस पार्टी समुंदर है, उसके अंदर कोई बात कर सकता है, आ सकता है और लड़ भी सकता है।
आप संगठन में काम कर रहे हो, हेमाराम जी हरीश चौधरी दोनों में से किसी ने इशारा दिया चुनाव लड़ने का या मना?
नहीं, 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 मैंने, मैंने पहले ही बोला आपको बात को, मैं चुनाव लड़ने के लिए मैंने ना तो कहीं डिमांड की ना मांग की है, और ऐसा ना ही किसी ने इशारा किया, ना ही हमारे से कांग्रेस के अंदर इशारा होता है, कुछ बात नहीं, तो सीनियर सभी मिलके तय करते हैं, उसी के साथ सब चल पड़ते।
लक्ष्मण सिंह गोदारा जो सचिव है कांग्रेस के प्रदेश के अंदर, साथ में ही यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष राजन गोदारा हमारे साथ है, रायचंद जो है खंगट एनयूसीआई के अध्यक्ष, वो भी इस गाड़ी में थे। लोकसभा की बड़ी तैयारी कर रहे हैं यहाँ, लेकिन शब्दों ही शब्दों में उन्होंने शब्द बाण भी छोड़े, साथ ही नपी तुली बात करते हुए कहा कि पार्टी अगर भरोसा करती है तो ये भी चुनाव लड़ने के लिए तैयार है, लेकिन पूर्ण रूप से ना तो हेमाराम चौधरी और हरी चौधरी के चुनाव नहीं लड़ने की बात कही है, ना आरएलपी के गठबंधन की बात की है। पूरी बात एक नब्बे तुले नेता की तरह संगठन के बड़े नेताओं पर छोड़ दी है। अगली खबर तक हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार, देखते रहिए TEJAL MEDIA।